Hello friends, welcome to SK creativity. तो फ्रेंड्स, आज हम फ्रिज के मैट बनाना सीखेंगे। तो ये मैंने एक पुरानी कुर्ती ली है, मेरी कॉटन की एक पुरानी कुर्ती है, उसी के साथ ही हम जो हैं ये फ्रिज के मैट बनाएंगे। तो ये नाप लेने के लिए मैंने जो फ्रिज में पहले मैट रखा था उसी का मैं नाप ले लूँगी। ये देखिए, ऐसे रखूँगी और इसी तरीके से आप इसका नाप ले सकते हैं। अगर आपने मैट नहीं रखे हैं तो फ्रिज के अंदर जो रैक होता है आप उसका नाप ले सकते हो। तो ये देखिए, इसी के हिसाब से थोड़ा एक्स्ट्रा रख के मैं इसको कट कर लूँगी। तो अभी दो पीस मैंने कट कर लिए हैं। आपको दो या तीन पीस जितने भी चाहिए आप घर पर बहुत ही आसानी से बना सकते हो, और ताकि आपका फ्रिज भी गंदा नहीं होगा। जब भी ये गंदे हों तो आप इनको वॉश करके आप दो तरह के बना के रख सकते हो। एक को वॉश किया और दूसरे आप फिर से यूज़ कर सकते हो। अगर आप मार्केट से लोगे तो आपको तीन सौ, साढ़े तीन सौ के आएंगे, और अगर आप घर पे बना लोगे तो आप बिल्कुल zero cost में इनको बना सकते हो। तो मैं बिल्कुल waste material से ही ये दो बनाने वाली हूँ। तो मैंने तीन कट कर लिए हैं, अभी मैं दो मैं बना के आपको दिखा दिखाऊंगी। तो तीन पीस मैं रेडी करूँगी। तो ये देखिए, ऊपर वाला जो है फैब्रिक मैंने कॉटन का कट कर लिया है, और उसके बीच में ये जो पॉलीथीन का बैग होता है, ये देखिए ऐसा, ये मैं इसके बीच में डालूँगी। इसके इसके साथ क्या होगा कि हमारा फ्रिज की जो रैक है बिल्कुल भी गंदी नहीं होगी। और ये जब भी कपड़ा गंदा होगा तो इस मैट गंदा होगा तो हम इसको वॉश करके फिर से यूज़ कर सकते हैं। तो ये मेरे पास एक बेडशीट है, पुरानी बेडशीट, तो नीचे लाइनिंग के लिए मैं बेडशीट का यूज़ करूँगी। तो लाइनिंग भी बराबर करके मैं कट कर लेती हूँ। तो ये बनाना भी बहुत ही आसान है और घर पे आप आसानी से बना सकते हो। अगर आपके पास कोई भी आटा बैग या राइस बैग पड़ा है वो भी आप इसके बीच में यूज़ कर सकते हो। तो ये देखिए, अब हमने इनको स्टिच करना है। पहले तीनों पीस जो हैं हमारे, इनको हम स्टिच कर लेंगे। तो जैसे कि हमने ये पॉली बैग बीच में डाला है, जब इसको स्टिच करते हैं ना तो थोड़ी सी दिक्कत होती है, इकट्ठा हो जाता है। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले चारों तरफ आपने पिन्स लगा लेनी है और फिर तीनों पीस जो हैं चारों साइड से हम जोड़ लेंगे और बीच में सीधी सीधी लाइन लगा के क्विल्टिंग कर लेंगे, ताकि जो तीनों पीस हैं हमारे आपस में अच्छे से अटैच हो जाएं। और पहले चारों साइड पे हमने सिलाई लगा लेनी है। तो अगर आप भी सोच रहे हैं कि मैं रेडीमेड हम ऑनलाइन जैसे मिलते हैं मंगवाने का, तो आप घर पे बहुत ही आसानी से बना सकते हो। तो देखिए, मैंने चारों साइड से स्टिच कर लिया है। अब बीच में ना मैं सीधी सीधी लाइनें लगा दूंगी और पूरे ऐसे ही पूरा जितना भी ये पीस है उस पर सारे पे क्विल्टिंग करके रेडी कर लूँगी।
तो कोई भी कपड़ा आपके पास पड़ा हो, आपको पता है अगर आप मेरे चैनल पे काफ़ी टाइम से आप मेरे वीडियोस को देखते हो तो काफ़ी सारी चीज़ें घर की जो हैं मैं waste material से ही बनाना बताती हूँ। तो ये देखिए कुल्टिंग करके पूरा मैंने इसको रेडी कर लिया है। अब मैं इस पर साइड पे पाइपिंग लगाऊँगी। तो ये भी मेरी एक पुरानी कुर्ती है जिसका कि फ्रंट मैंने यूज़ कर लिया है। अब ये बैक वाला पार्ट है, तो पाइपिंग के लिए ये भी जो पुरानी कुर्ती मेरी है इसी का मैं यूज़ करने वाली हूँ। तो कोई भी चीज़ हम जो है मार्केट से नहीं लेकर आए, दोनों चीज़ें जैसे दोनों जितने भी मैंने इस पर फैब्रिक यूज़ किए हैं वो मैंने पुराने जो कपड़े हमारे घर पे पड़े होते हैं उन्हीं के साथ ही मैंने बनाया है। लाइनिंग के लिए भी मैंने बेड शीट का यूज़ किया है और पाइपिंग के लिए ये देखो पुरानी कुर्ती थी उसका यूज़ किया है और ऊपर भी जो फैब्रिक लगाया, आपको पता ही है कि मैं मोस्टली जो है पुरानी चीज़ों का ही यूज़ करना बताती हूँ। तो कई कपड़े घर में सभी के ही होते हैं, जो पुराने सूट होते हैं, पुराने शर्ट्स होती हैं, जेंट्स कपड़े होते हैं, तो उनको आप घर पे यूज़ करके अपने घर के लिए जो काम की डेली आने वाले घर में चीज़ें जो होती हैं वो घर पर अपने आप आसानी से बना सकते हो। तो ऐसे अगर आप फ्रिज के मैट बना लोगे तो आपका फ्रिज बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा। और मैट का, मैट जब भी गंदे हो जाएं तो आप इनको वॉश कर लीजिए और इनको आप जैसे डाइनिंग टेबल पे भी यूज़ कर सकते हो। तो डाइनिंग टेबल के लिए भी अगर आपने मैट बनाने हैं तो अपने हिसाब से आप कपड़ा ले लीजिए और ऐसे आप जो है मैट बना सकते हो। तो ये देखिए पाइपिंग उल्टी साइड से मैंने लगाई है। अब सीधी साइड को उल्टा के पूरा ये देखिए इतनी इतनी पट्टी मैं निकालूंगी, तकरीबन आधा इंच चौड़ी मैंने ये पट्टी जो है निकाली है। तो देखो कितना आसान है बनाना, तो आप घर पे ज़रूर बना सकते हो इसको, आपने ज़रूर ट्राई करना है। और अगर आप फ्रिज टॉप का कवर देखना चाहते हो तो उसका भी वीडियो मैंने डाला है, तो मैं लिंक आपको दे दूँगी, वो भी आप ज़रूर देखिएगा। और ये देखिए ऐसे ही सारे कोने हमने अच्छे से बना के और रेडी कर लेने हैं। तो ये जो है पीस हमारा मैट जो है बन के रेडी हो गया है। अब मैं फ्रिज में लगा के भी आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, तो मैंने दो बनाए हैं। ये देखो ये क्या हुआ ना, एक एक में मैं बेड मैंने बेड शीट सीधी साइड से लगा दी, तो इसमें मेरे से गलती हो गई कि मैंने उल्टी साइड से ही इसको लगा दिया। अब ये देखो दूसरी साइड से भी कितना सुंदर लग रहा है ना बेडशीट का जो था ये, लेकिन एक में मैं मुझसे गलती हो गई, मैंने उल्टी साइड से ही इसको लगा दिया। तो ये देखिए दो कवर मैंने, दो जो है मैट मैंने बना लिए हैं। तो फ्रिज में लगा के ये देखो बहुत ही अच्छा आपका रहेगा, फ्रिज भी आपका गंदा नहीं होगा। तो फ्रेंड्स आपको कैसा लगा ये वीडियो आपने कमेंट करके ज़रूर बताना है और आपने भी ज़रूर ट्राई करना है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।